Hello guys, welcome to our YouTube channel tech principal. दोस्तों, मैं आज आपको बताने वाला हूं कि iOS से android को कैसे photos, वीडियोस और डॉक्यूमेंट्स शेयर करते हैं बिना कोई सोशल मीडिया के। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। दोस्तों, ऐप के दौरान मैं आपको photos, वीडियोस और डॉक्यूमेंट्स शेयर करने का तरीका बता रहा हूं कि iOS से android को कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको पहले करना क्या है, बोथ फोन्स में ऐप स्टोर और प्ले स्टोर में जाइए। प्ले स्टोर में जाने के बाद सेंड एनीवेयर बोल के एक ऐप मिल जाएगा आपको, उसको डाउनलोड कर देना चाहिए। सेंड एनीवेयर ऐप आप डाउनलोड करने के बाद आपको कुछ इस तरह का आइकॉन मिलेगा। मैं पहले से ही डाउनलोड किया हुआ है, कुछ इस तरह का आइकॉन मिलेगा आपको। इसको पहले इंस्टॉल कर देना चाहिए। इंस्टॉल करने के बाद बोथ android में भी आपको इंस्टॉल करना चाहिए। सेंड एनीवेयर बोल के android में भी ऐप मिलेगा, उस ऐप को आप अपने android मोबाइल में भी इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों उसको ओपन कर देना चाहिए। कुछ इस तरह का आइकॉन आपको बोथ फोन्स में दिखेगा। इस ऐप को इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों बोथ फोन्स में आपको ओपन कर देना चाहिए। ओपन करने के बाद दोस्तों इधर सेंड एनीवेयर का पैटर्न कुछ आपको इस तरह का से दिखेगा। अगर आपको iOS से android को शेयर करना है तो आप iOS को जाके पहले जो आपको चीज़ सेंड करनी है उसको सेलेक्ट कीजिए। तो दोस्तों इधर पहले से ही बहुत ऑप्शंस रहते हैं, जैसा कि एल्बम ही सेलेक्ट कर देना चाहिए या कुछ सेलेक्ट ऑल photos सेंड करना चाहिए, तो आपको कुछ भी कर सकते हो। या आपको पर्टिकुलरली एक एक फ़ोटो सेंड करना चाहिए तो, तो उसको आपको डायरेक्टली क्लिक कर सकते हो, ऐसा जैसे मैंने किया है अभी वैसा। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों android पे जाके आप रिसीव वाला ऑप्शन आपको मिल जाएगा, नीचे रिसीव वाला ऑप्शन प्रेस कर दीजिए। रिसीव वाला ऑप्शन आप प्रेस करने के बाद आपको इधर एक iPhone पे सेंड ऑप्शन मिल जाएगा। सेंड ऑप्शन देने के बाद जो आपको android पे जो एंटर की वाला ऑप्शन है ना, उस की को iOS का जो की रहता है उसको एंटर कर देना चाहिए। तो दोस्तों इधर मेरा ये की आ गया है, आप इसको क्यूआर कोड स्कैन भी कर सकते हैं या इधर एंटर की भी कर सकते हैं। जो आपको iOS में की मिला है वही आप android में लेके आके एंटर कर दीजिए। दोस्तों एंटर करने के बाद वो ऑटोमेटिकली शेयर हो जाएगा। देखिए दोस्तों इधर मेरा जो मैंने photos iOS से मूव करने के लिए ट्राई किया था वो अभी कम्प्लीटली मूव हो गए। तो दोस्तों उसको ओपन करने के लिए डायरेक्ट ओपन कर दीजिए, वो आपके गैलरी में डायरेक्टली इंस्टॉल सेव हो जाएंगे। तो दोस्तों ऐसा ही तरह है, अगर आपको iOS को android से सेंड करना है तो iOS में जाइए, iOS में रिसीव वाला ऑप्शन दीजिए और android में सेंड वाला ऑप्शन दीजिए। android में सेंड वाला ऑप्शन देने के बाद आपको जो चीज़ सेंड करना है उस चीज़ को सेलेक्ट कीजिए। सेलेक्ट करने के बाद सेंड iOS में रिसीव दीजिए। रिसीव देने के बाद इधर android में सेंड कर दीजिए। सेंड करने के बाद आपको दोस्तों आपके android फ़ोन में कुछ इस तरह क्यूआर कोड और की मिलेगा। उसको आप डायरेक्टली एंटर की दे के भी कर सकते हैं या आप डायरेक्ट क्यूआर कोड स्कैन करके भी रिसीव कर सकते हैं। दोस्तों क्यूआर कोड मैंने अभी स्कैन किया है मेरे iOS में, तो अभी वो डायरेक्टली iOS को ट्रांसफ़र हो रहा है। देखिए दोस्तों इधर कुछ ट्रांसफ़र हो गया है। ट्रांसफ़र होने के बाद आप इधर आपके iOS में वो डायरेक्टली ओपन मेन्यू में देख सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे ही कुछ वीडियोस, photos और डॉक्यूमेंट्स iOS to android और Android to iOS without social media आप शेयर कर सकते हो। तो कैसा लगा दोस्तों मेरा video? Thank you for watching our video. Like कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।